Rounding to nearest ten and hundred. देखिए कुछ नंबर वीक नंबर है यहाँ पे, कुछ नंबर स्ट्रॉन्ग हैं। तो वीक नंबर कौन कौन से हैं? Zero, one, two, three, four. और स्ट्रॉन्ग कौन कौन से हैं? Five, six, seven, eight, nine. तो देखिए क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे टेन के नियरेस्ट और हंड्रेड के नियरेस्ट। तो ये देखिए क्या है, वन हंड्रेड फिफ्टी फोर। अब टेन के डिजिट पे निकालना है तो फाइव क्या है, टेन डिजिट पे है, उसके राइट वाले डिजिट में को हम देखेंगे कि वो स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर है। तो देखिए फोर क्या है, वीक नंबर है, तो हम फिफ्टीन को ऐसे ही लिख देंगे और फोर की जगह पे जीरो लिख देंगे, तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी। अब हंड्रेड के डिजिट पे निकालने के लिए तो वन हंड्रेड फिफ्टी फोर में वन क्या है, हंड्रेड की प्लेस पे है, तो उसके राइट पर क्या है, फाइव। तो देखिए ये फाइव क्या है, स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर है, तो क्या है ये स्ट्रॉन्ग नंबर है। तो क्या करेंगे हम, वन को हम अप कर देंगे, यानी उसके ऊपर वाला नंबर ले लेंगे। तो वन के ऊपर कौन सा होता है, टू, और फाइव और फोर की जगह पे हम जीरो लिख देंगे, तो जाएगा टू हंड्रेड। इसी तरह four thousand six hundred seventy four को हम टेन डिजिट पे निकालना है, तो सेवन टेन डिजिट पे है और उसका राइट पे कौन क्या है, फोर है, तो वो क्या है, वीक नंबर है कि स्ट्रॉन्ग नंबर है, तो फोर क्या है, वीक नंबर है। अब देखिए तो हम इसमें क्या करेंगे कि फोर हंड्रेड सिक्सटी सेवन हम ऐसे लिख देंगे और फोर की जगह पे जीरो लिख देंगे। अब देखिए four thousand six hundred seventy four को हमको हंड्रेड के प्लेस पे निकालना है, तो देखिए हंड्रेड के प्लेस पे निकालना है, हंड्रेड है ये है, और उसके राइट वाला डिजिट का क्या होगा, सेवन। सेवन क्या है, स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर है, देखिए सेवन क्या है, स्ट्रॉन्ग नंबर है। तो हम क्या करेंगे कि फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स का अप वाला नंबर लिखेंगे, फोर्टी सिक्स का अप क्या होगा, फोर्टी सेवन, तो हम यहाँ लिखेंगे फोर्टी सेवन, फिर सेवन और फोर की जगह पे जीरो लिख देंगे, तो हो जाएगा फोर्टी सेवन थाउजेंड।
इसी तरह 9995 का 10 डिजिट पे निकालना है तो 10 डिजिट पे क्या है? 9, और उसके राइट वाला नंबर को देखेंगे कि वो स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर। तो उसके राइट वाला नंबर डिजिट कौन सा है? 5 है। तो 5 क्या है देखिए, स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर है? तो स्ट्रॉन्ग नंबर है। तो क्या करेंगे कि 9 का अप वाला नंबर, 9 के ऊपर कौन सा नंबर है? 10, तो हम यहाँ लिखेंगे 10 और 995 की जगह पे हम 0 लिख देंगे, तो हो जाएगा 10,000। फिर देखिए 9,995 को हमको क्या करना है? 100 के प्लेस का निकालना है। तो 100 पे क्या है? नाइन, नाइन है प्लेस पे, और उसका राइट वाला डिजिट कौन सा है? 9 है। तो हमने इस 9 को देखेंगे कि ये स्ट्रॉन्ग नंबर है या वीक नंबर है। तो 9 क्या है? स्ट्रॉन्ग नंबर है, यानी ये 9 का अप वाला नंबर लिखेंगे। तो 9 के ऊपर क्या आता है? 10, तो हम यहाँ पे 10 लिखेंगे और 9 और 9 5 की जगह पे हम 0 लिखेंगे, ठीक है, 10,000।